नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Ankit Verma और HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 27 मई 2021 की हिमाचल प्रदेश की जो है सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। शुरू करते हैं आज की जो है बीस बड़ी ताज़ा खबरें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपके सामने जो पहली न्यूज़ है आज की कि हिमाचल में 16 दिन बाद कोरोना से सबसे कम मौतें, 48 ने तोड़ा दम, 1245 नए मामले। तो हिमाचल प्रदेश में कुल कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा जो है एक लाख चौरासी हज़ार तीन सौ सैंतालीस पहुँच गया है। इनमें से अब तक एक लाख उनासठ हज़ार दो सौ सत्ताईस संक्रमित जो है ठीक हो चुके हैं। सक्रिय कोरोना मामले घटकर जो है बाईस हज़ार एक सौ इक्यासी रह गए हैं। प्रदेश में अब तक दो हज़ार नौ सौ सत्ताईस संक्रमितों की मौत हुई है। अगली न्यूज़ आपकी कि जून के पहले सप्ताह से हिमाचल में सरकारी दफ्तर खोलने की भी तैयारी चल सकती हैं बसें। तो कोरोना के मामले घटे तो हिमाचल प्रदेश सरकार जो है जून के पहले सप्ताह से जो है सरकारी दफ्तर भी खोल सकती है। पूर्व की तरह तीस फीसदी या पचास फीसदी स्टाफ को कार्यालय बुलाया जा सकता है। फाइव डे वीक किया जा सकता है। सार्वजनिक परिवहन को भी पचास प्रतिशत क्षमता के साथ जो है शुरू कर सकते हैं। अगली न्यूज़ आपकी कि लापरवाही सड़क किनारे मिली कोरोना संक्रमित के अंतिम संस्कार में इस्तेमाल पीपीई किट। सुंदरनगर क्षेत्र कोरोना संक्रमित के अंतिम संस्कार में मौजूद लोगों की ओर से इस्तेमाल की गई पीपीई किट व मास्क को शमशान घाट से लगभग एक किलोमीटर दूर सड़क किनारे फेंक दिया गया। इससे ग्रामीणों में भय का माहौल है। अगली न्यूज़ आपकी कि कोरोना कर्फ्यू हिमाचल में 31 मई के बाद मिल सकती हैं रियायतें, सीएम जयराम ने दिए अनलॉक के संकेत। तो जयराम ठाकुर ने कहा कि प्रदेश सरकार 31 मई के बाद धीरे धीरे तथा चरणबद्ध ढंग से जो है अनलॉक की प्रक्रिया पर विचार कर सकती है, बशर्ते कोविड नाइन्टीन के मामले मामलों में जो है निरंतर कमी आए। अगली न्यूज़ आपकी कि एलपीजी सब्सिडी पर तंज, लोग बोले इससे तो 100 ग्राम पकोड़े भी नहीं मिलते। तो जाने माने लेखक और कवि गणेश ने बुधवार को फेसबुक पर जो है शेयर किया कि उन्होंने आठ सौ पचहत्तर रुपये का एलपीजी के लिए जो है भुगतान किया, तो इसके बाद उन्नीस सौ रुपये सब्सिडी उनके बैंक खाते में आई।
अगली न्यूज़ आपकी कि डीजीपी कुंडू बोले, कोरोना की दवा बनाने वाले उद्योगों के पुख्ता होंगे सुरक्षा प्रबंध। तो बद्दी में प्रेस वार्ता में उन्होंने कहा कि बीबीएन में उत्तर भारत का सबसे बड़ा फार्मा हब है। यहाँ के दवा उद्योग जीवन रक्षक व कोरोना संक्रमण की रेमडेसिविर समेत सभी दवाइयाँ तैयार कर रहे हैं, इसलिए इन उद्योगों की सुरक्षा को लेकर पुलिस इसके लिए प्राथमिकता से कार्य करेगी। अगली न्यूज़ आपकी कि हिमाचल में सताईस मई को 18 से चौतालीस आयु वर्ग के इक्कीस हज़ार तीन सौ पैंतीस लोगों को लगेगी वैक्सीन। तो वैक्सीनेशन की अगली तारीख इकतीस मई को रखी गई है। इसके लिए स्लॉट बुकिंग जो है उनतीस मई को होगी, जो दोपहर ढाई बजे से तीन बजे तक खुलेगा। हिमाचल के मध्य और उच्च पर्वतीय भागों में बारिश बर्फबारी के आसार, मैदानों में उनतीस मई तक मौसम साफ। तो मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार हिमाचल में बुधवार को अधिकतम तापमान सामान्य से एक से दो डिग्री सेल्सियस नीचे रहा। न्यूनतम तापमान सामान्य ही दर्ज किया गया है। अगली न्यूज़ आपकी कि कांगड़ा कोरोना कर्फ्यू में नौकरी जाने से परेशान व्यक्ति ने की खुदकुशी। भाजपा प्रदेशाध्यक्ष बोले 30 मई को मन की बात कार्यक्रम सुनेंगे कार्यकर्ता। तो भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सुरेश कश्यप ने कहा कि 30 मई को हर बूथ पर प्रधानमंत्री के मन की बात कार्यक्रम को सुना जाएगा। इस दिन महिला मोर्चा पूरे प्रदेश में मास्क वितरण का कार्यक्रम हर बूथ पर करेगी। अगली न्यूज़ आपकी कि एसआईटी की जाँच ने पकड़ी रफ्तार, पीड़ित के बयान दर्ज। तो शिमला में तैनात एक महिला पुलिसकर्मी ने तत्कालीन अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक के खिलाफ यौन उत्पीड़न के गंभीर आरोप लगाए थे। मामले में आरोपी पीड़ित और गवाह सभी शिमला में ही तैनात थे। अगली न्यूज़ आपकी कि शराब की दुकान से खरीद सकेंगे चार से ज़्यादा बोतलें, सरकार ने हटाई सीलिंग। देशी शराब का ठेकेदार अब कुछ फीस चुकाकर विदेशी या अंग्रेजी शराब का जो है कोटा भी उठा सकेगा। साथ ही बिक्री की सीमा को भी खत्म कर दिया है। अब अगर कोई निर्धारित कोटे से ज़्यादा शराब बेचना चाहता है तो उसके लिए जो है फीस जमा करनी होगी। अगली न्यूज़ आपकी कि बिना परमिशन कोरोना मरीजों का चेकअप, टास्क फोर्स ने उड़ाई कोविड नियमों की धज्जियाँ। अगली न्यूज़ आपकी कि ऊना में खनन माफिया पर डीजीपी सख्त, दौरे के दूसरे दिन माइनिंग चेक पोस्ट आशा देवी का किया निरीक्षण। अगली न्यूज़ आपकी कि आटे की बोरी में निकले कीड़े, तरसू पंचायत में उपभोक्ता ने बनाया वीडियो, वीडियो के विभाग के जो है कार्य कार्यप्रणाली पर सवाल। तो प्रदेश सरकार द्वारा डिपुओं के माध्यम से दिए जाने वाले सस्ते आटे पर एक बार फिर से जो है सवाल उठे हैं। अब जिला बिलासपुर के नैना देवी उपमंडल के चंगर क्षेत्र के ग्राम पंचायत तरसू से डिपो से मिले खराब आटे का एक वीडियो सोशल मीडिया पर जो है वायरल हुआ है। वीडियो में साफ दिखाई दे रहा है कि आटे की बोरी सील बंद है, लेकिन एक जगह से फटी हुई है जहां से आटे के पक्के गोले निकल रहे हैं, जैसे मानो बोरी में सीमेंट भरा हुआ हो।
अगली न्यूज़ आपकी कि गर्मी के थपेड़ों ने झुलसाया हिमाचल, ऊना में पारा इकतालीस के करीब, बिलासपुर हमीरपुर में भी लोग पसीने से तरबतर। अगली न्यूज़ आपकी कि मेजर सब्जेक्ट्स के ही एग्ज़ाम जमा दो की परीक्षा को प्लान तैयार, माइनर सब्जेक्ट में सिर्फ होगी असेसमेंट। अगली न्यूज़ आपकी कि नेशनल हाईवे 103 पर कार बाइक में टक्कर, एक गंभीर घायल। अगली न्यूज़ आपकी कि कोरोना से जंग में देश को 1500 ऑक्सीजन प्लांट मंजूर, अनुराग ठाकुर। अगली न्यूज़ आपकी कि हिमाचल में एक जून से खुल सकती हैं सभी दुकानें, सीएम ने व्यापारियों को दिया आश्वासन। अगली न्यूज़ आपकी कि धूमल बोले मोदी सरकार में ही आती है विकास और वायदों को पूरा करने की खबरें। अगली न्यूज़ आपकी कि खेतों में काम करने जा रहा था युवक, अचानक हो गया ये दर्दनाक हादसा। अगली न्यूज़ आपकी कि छोटा भंगाल में बढ़े कोरोना के मामले, स्वास्थ्य विभाग की टीमों ने डाला डेरा। अगली न्यूज़ आपकी कि बिटकॉइन खरीदने की कवायद में 45 लाख की ठगी, पुलिस जाँच में जुटी। अगली न्यूज़ आपकी कि झंडी का रंग पसंद करने में शामिल रहे मुकेश अग्निहोत्री, अब अपना रहे दोहरा रवैया, वीरेंद्र कंवर। अगली न्यूज़ आपकी कि राजगढ़ में चरस व हरिपुर धार में अफीम की खेती बरामद, तीन लोग गिरफ्तार। अगली न्यूज़ आपकी कि तीन दिन से लापता चालक परिचालक संघ के प्रदेशाध्यक्ष का शव बीबीएम झील से बरामद। तो दोस्तों ये थी आज सत्ताईस मई 2021 की हिमाचल प्रदेश की जो है आज की जो है 20 बड़ी खबरें। अगर आपने अभी तक जो है वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।